नमस्कार दोस्तों, आज हम कक्षा 12 के पार्ट चार विचारक विश्वास और इमारतें का चौथा भाग जो है आपके पास लेके आए हैं, जिसमें हम चर्चा करेंगे वैदिक धर्म और उसमें उन अवतारों की अवधारणा और मूर्ति कला का विकास किस प्रकार हुआ। तो यहाँ पर जो है हम पौराणिक हिंदू धर्म के उदय की बात करते हैं तो महायान संप्रदाय के बारे में हमने जो है इसका पार्ट थ्री था, उसमें पढ़ा है कि जो है महायान संप्रदाय ये चाहता था कि बुद्ध जो है वो तो निर्वाण प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन हर एक आम व्यक्ति निर्वाण प्राप्त नहीं कर सकता जब तक उसे कोई MUKTIDATA नहीं मिलता। वो MUKTIDATA बोधिसत्व भी हो सकता है या कोई जनसाधारण व्यक्ति भी हो सकता है। तो बौद्ध जन्म, बौद्ध और जैन दो ऐसे धर्म थे जो उस समय बड़ी तेज़ी से पूरे भारतवर्ष में फैल रहे थे और उस वजह से जो वैदिक जो धर्म था या आ, जो उस समय आर्य लोगों द्वारा जो प्रचलित धर्म था, हिंदू धर्म कह सकते हैं जिसको वैदिक धर्म कह सकते हैं, पौराणिक जो हिंदू धर्म कह सकते हैं, ये जो है धर्म ये सिमटने लग गया था। और जो है ये दोनों ऊपर लिखे हुए बौद्ध और जैन धर्म ये तेज़ी से प्रसार पा रहे थे और ख़ासकर बौद्ध धर्म तो बहुत ही ज़्यादा प्रसार पा रहा था। और MUKTIDATA की कल्पना जो है लोगों को बड़ी अच्छी लग रही थी, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि उनको जो है मुक्ति प्रदान की जा सकती है। तो वैदिक धर्म में जो हिंदू धर्म ने भी इसीलिए MUKTIDATA की जो है तलाश शुरू कर दी और ये MUKTIDATA की तलाश जो है उसके तीनों जो त्रिदेव हैं, ब्रह्मा, विष्णु और महेश यानी कि शिव, तो इस पे जो है जाके टिक गई। और उन्होंने जैसे गौतम बुद्ध के जो है उन्होंने बोधिसत्व बनाए, तो इसी तरह से यहाँ पर जो है विष्णु और शिव के जो है विभिन्न रूप जो है वहाँ पे लोगों द्वारा सोचे जाने लग गए। अब वैष्णव लोग वो थे जो विष्णु को महत्वपूर्ण देवता मानते थे और विष्णु की जो है पूजा अर्चना किया करते थे। और शैव वो लोग हैं जिनके लिए शिव परमेश्वर हैं, शिव भी, शिव की पूजा ज़्यादा करते हैं, तो जो है शिव को आदिदेव भी कहा जाता था। तो शिव इस तरह से जो है देव कुछ खास विशेष देवताओं की पूजा होने लग गई, बजाय कि एक ईश्वर की संकल्पना से। जब क्योंकि हम जो पहले जो हमारा धर्म था वो यज्ञों आदि पर आधारित था, उसके बजाय अब शिव की पूजा जो है शिवलिंग के रूप में होने लगी और जो है विष्णु की पूजा जो है राम, कृष्ण और अन्य रूपों में होने लग गई। तो इस तरह से जो है विष्णु के जो है दस अवतारों की कल्पना उस टाइम की गई कि ये दस अवतार जो विष्णु के हैं, तो उसको जो है बौद्ध धर्म में जो है जैसे बोधिसत्व हैं कि बहुत सारे बोधिसत्व हैं तो उसी तरह के बोधिसत्व जो हैं उसे निर्वाण प्राप्ति में मदद करते हैं। इसी तरह से विष्णु के दस अवतार आए जो कि जो है विभिन्न समयों पर पृथ्वी को या मानव जाति को उन्होंने अलग अलग तरीके से बचाया। जैसे मीन जो है और कूर्म और वारा और नरसिंह, वामन और इसके अलावा परशुराम, राम, कृष्ण, यहाँ तक कि गौतम बुद्ध जो बौद्ध धर्म के थे, जो हिंदू धर्म को चुनौती दे रहे थे, उन्हें भी विष्णु के अवतार के रूप में मान लिया गया। और एक और धर्म जो है अवतार अभी होना बाकी है, कलिक अवतार, जो जो है कह रहे सृष्टि के अंत में या कलयुग में होगा। तो ये पहले से ही अवधारणा मान ली कि ये दस अवतार होंगे और ये तब होते हैं अवतार विष्णु के जब पाप जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है चारों तरह अव्यवस्था फैल जाती है, नाश की स्थिति आ जाती है और विश्व की रक्षा करने के लिए तब जो है ये विष्णु जो है वो अवतार लेते हैं। जैसे महाभारत में लिखा है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। यानी कि वो कहते हैं कि जब जब पृथ्वी पे धर्म की हानि होती है और पाप बढ़ जाता है, तब तक पापियों का विनाश करने के लिए और धर्म की स्थापना करने के लिए मैं जन्म लेता हूँ। तो इस तरह से अलग अलग भागों में जो है इन्होंने अवतार लिए, लेकिन उन अवतारों को पूरे देश में जो है स्वीकार किया गया और विष्णु के जो इन अवतारों को मानकर एकीकृत धार्मिक परंपरा का जो है निर्माण किया गया और पूरा देश जो है के अलग भागों में होते हुए भी यहाँ तक कि बुद्ध जो अलग धर्म के थे, उनको भी हिंदू धर्म में अंगीकार कर लिया गया और विष्णु का अवतार मान लिया गया। अब बौद्धों ने जो है, जो उसमें जो संप्रदाय थे, हमने पढ़ा कि जो हीनयान थे वो बुद्ध की वास्तविक रूप में उसकी शिक्षाओं की जो है माना करते थे, लेकिन महायान में जो है बुद्ध की प्रतिमा बनाई जाने लग गई। तो इससे प्रेरित होकर हिंदुओं ने भी जो विष्णु के अवतार थे उनकी प्रतिमाएँ बनानी, जैसे ये मोहिनी अवतार, नरसिंह अवतार, ये वाराह अवतार और वामन अवतार के कुछ मूर्तियाँ जो प्राचीन काल की मिली हैं मंदिरों में, वो यहाँ प्रदर्शित की गई हैं। तो ये मूर्तियाँ बनानी शुरू की। शिव को जो है लिंग के रूप में, शिवलिंग के रूप में पूजा जाने लगा और कई बार जो है मनुष्य की तरह उनको दिखाया जाता था। इस तरह से जो है कई तरह के रूपों में उनकी पूजा होने लगी। कभी अर्धनारीश्वर भी उनको मान लिया जाता था। तो ये सारे जो चित्रण हैं ये मिश्रित अवधारणाओं पर आधारित हैं, यानी कि वो उनके लिए जो है वास्तविक जो ब्रह्मा विष्णु महेश है उसको भी उन्होंने कायम रखा और साथ ही साथ जो है उनके अवतारों को भी मान्यता दे दी गई। इसके अलावा जो है उनकी खूबियाँ थी, उनके प्रतीक थे, वो उनके जो वस्त्र वगैरह आभूषण हैं या उनके हाथ में जो हथियार आयुध वगैरह होते थे जिन्हें वो धारण करते थे, जैसे चक्र और कोई गदा वगैरह सब ये चीज़ें धारण करते थे वो, या उनके बैठने की शैली ये बताती थी कि वो जो है किस प्रकार के हैं। इसके प्रकार से उनके वाहन भी निश्चित होते थे जो कि उनके जो है गुणों को प्रदर्शित करते थे। तो इन मूर्तियों को जो है हम ऐसे ही नहीं समझ सकते कि ये मूर्तियाँ किस तरह से बनाई गई। उसके लिए जो है हमें उस समय के साहित्य को, इतिहासकारों को समझना पड़ता है, उसमें लिखी हुई कहानियों को समझना पड़ता है। तो यहाँ पर कुछ जो है पुराण को दिखाया गया है। तो ये पुराण पुराणों में जो कहानियाँ हैं ये जो है ब्राह्मणों द्वारा रचित पुराणों में प्रथम सहस्त्राब्दी में लिखी गई थी। तो इनमें से बहुत से किस्से कहानियाँ जो सैकड़ों वर्ष पहले रचे गए थे, सुने सुनाए जाते थे, आगे दादा दादी की कहानियों की तरह आगे चलते थे और समाज में कहे जाते थे और इन पुस्तकों में ही संस्कृत श्लोकों के रूप में लिखे गए। इन्हें ऊँची आवाज़ में पढ़ा जाता था, कोई भी इनको सुन सकता था। हालाँकि वेदों को सुनने के लिए जो है शूद्रों नहीं सुन सकते थे, लेकिन इसको पुराणों को जो है महिलाएँ और शूद्र पढ़ने सुनने की अनुमति तो नहीं थी, लेकिन उनको पुराणों को वो सुन सकते थे। तो पुराणों में ज़्यादातर कहानियाँ जो हैं लोगों को आपसी मेल मिलाप से ही विकसित हुई, यानी कि वो एक दूसरे से मिलते थे और उनमें जो है वो उनके कहानियाँ सुनाते थे। पुजारी, व्यापारी और सामान्य स्त्री पुरुष एक जगह से दूसरी जगह आते जाते रहते थे और इस टू एंड फ्रो में यानी कि आने जाने के अंदर ये अपने विश्वासों विश्वास जो थे और उनकी अवधारणाएँ थी उनको जो है वो आदान प्रदान किया करते थे और उनको बताया करते थे। जैसे शुरू में जो है वासुदेव कृष्ण जो हैं वो मथुरा के इलाके के पूजनीय देवता थे, लेकिन धीरे धीरे पूरे देश में जो है वो इनका पूजन होने लगा और ये एक समय जो है पूरे देश के सबसे लोकप्रिय जो है और पूजनीय देवता बन गए थे। तो इस तरह से ये जो है सर्वाधिक लोकप्रिय जो थे देव जो है एक पूजने पूजनीय जो थे, सर्वाधिक पूजनीय श्री कृष्ण थे और सबसे ज़्यादा मंदिर भी इन्हीं के पाए जाते हैं। तो एक क्षेत्र विशेष में होते हुए भी फैल गए। अब जो है जैसे बौद्धों ने जो है स्तूप वगैरह बनाए, बुद्ध से जुड़े हुए उनकी जो है उनसे जुड़ी हुई चीज़ों को रख के, कहीं उनकी राख, कहीं उनके इस्तेमाल की चीज़ें, उसी प्रकार से हिंदू धर्म में भी मूर्तियों का, देवी देवताओं की मूर्तियाँ बनाने शुरू कर दी गई और उन्हें पहले एक छोटे मंदिर में रखा जाता था जो कि एक चकोर कमरे की तरह होता था। जिस मंदिर में के कमरे में उसे रखा जाता था उसे गर्भगृह कहा जाता था। तो गर्भगृह में क्या होता है कि एक छोटा सा चकोर कमरा होता था, जैसा कि यहाँ चित्र में दिखाया गया, और उसमें मूर्ति की स्थापना की जाती थी। इस गर्भगृह में एक दरवाज़ा होता था, जिस दरवाजे से जाकर जो है पूजा करने वाला व्यक्ति उपासक जो है जा सकता था। यहाँ इस चित्र में भी यहाँ गर्भगृह दिखाया गया है। तो हर मंदिर में गर्भगृह होता है जहाँ मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाती है। तो धीरे धीरे जो है ये गर्भगृह के ऊपर जो है नए ढांचे बनाए जाने लग गए, उन्हें ऊँचा किया जाने लग गया और ये और ऊँचा गर्भगृह के ऊपर जो निर्माण किया गया उसे शिखर कहा जाता था। जैसा कि यहाँ पर चित्र में शिखर दिखाए गए हैं, तो ये शिखर कहा जाता था। और मंदिर की दीवारों के ऊपर जो है उनको सुंदर दिखाने के लिए भित्ति चित्र बनाए जाते थे। तो इस तरह से भित्ति चित्र यानी कि भीत का मतलब दीवार, तो दीवार के ऊपर जो मूर्तियाँ या चित्र बनाए जाते थे वो भित्ति चित्र कहलाते हैं। तो ये जो है वॉल पेंटिंग भी जिसे कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पत्थरों के ऊपर उकेरी गई चीज़ें भी इसमें शामिल होती हैं। तो ये जो है भित्ति चित्र इन पे उत्तीर्ण किए गए और बाद के युगों में तो मंदिरों के स्थापत्य का भी काफ़ी विकास हो गया और मंदिरों के साथ साथ विशाल सभागार बनाए जाने लग गए, ऊँची दीवारें लगने लग गई, तोरण यानी कि बड़े बड़े दरवाजे बनाए जाने लग गए। इसके अलावा वहाँ पर क्योंकि काफ़ी सारे प्रोग्राम होते थे, कार्यक्रम होते थे, तो इसके लिए जो है लोगों की संख्या बढ़ने के साथ साथ जलापूर्ति के इंतजाम भी किए जाने लगे ताकि वहाँ बड़े बड़े मेले का आयोजन या सभाओं का आयोजन किया जा सके। तो इस तरह से मंदिर जो है धीरे धीरे समृद्ध होने लगे निर्माण स्थापत्य कला की दृष्टि से। तो उसमें ऊँची दीवारें, तोरण और सभा स्थल जैसे बताया जा और जलापूर्ति वगैरह तो हुई ही है। तो शुरू में जो मंदिर बनाए जाते थे वो पहाड़ियों को काट कर खोखला करके जो है कृत्रिम गुफाओं के रूप में बनाए जाते थे। मतलब ये प्राकृतिक गुफाएँ नहीं थी बल्कि मानव निर्मित कृत्रिम गुफाएँ थी। तो उन कृत्रिम गुफाओं के जो है परंपरा काफ़ी पुरानी थी, क्योंकि जो है हमने पहले पढ़ा है दूसरे भाग के अंदर कि अशोक ने जो है अपने बौद्ध धर्म का जब अनुयायी बना तो उसने बहुत सारे चैत्य विहार जो है वो गुफाओं के अंदर बनवाए थे। तो ये आजीवक संप्रदाय जो है बौद्ध धर्म में उसको जो है उसने संतों के उनके रहने के लिए जो है विहार और चैत्य जो है इन्हीं गुफाओं में बनवाए थे। तो इस तरह से जो है ये गुफाओं के अंदर जो रहने की या धार्मिक क्रियाकलाप करने की शुरुआत जो है, चैत्य बनाने की शुरुआत ये अशोक के समय में या उससे भी पहले हो चुकी थी। तो इसको जो है इन्होंने अपनाया और काफ़ी सारे मंदिर जो हैं वो गुफाओं के, कृत्रिम गुफाओं के अंदर बनाए। और इस तरह से ये कैलाशनाथ जो शिव का नाम है, क्योंकि शिव कैलाश के ऊपर रहते हैं, पर्वत के ऊपर रहते बताए जाते हैं, तो शिव का जो कैलाशनाथ कहते हैं, तो इसका मंदिर जो है ये जो है यहाँ पर जैसे चित्र में दिखाया गया है, ये एक पूरी पहाड़ी को, एक ही पत्थर को काट कर जो है ये पूरा इतना भव्य मंदिर बनाया गया है।
कि आप कल्पना भी नहीं की जा सकती कि एक पहाड़ी को काट कर इतने सुंदर जो है भित्ति चित्रों के साथ में कलात्मक चीज़ों के साथ बनाए जा सकते हैं। तो एलोरा में एक ताम्रपत्र ये मिला है जिसमें तक्षक यानी कि शिल्पकार ने निर्माण खत्म होने के बाद खुद ही आश्चर्य व्यक्त किया था कि यह भगवान, ये मैंने कैसे बनाया। तो उसे खुद ही आश्चर्य हुआ था इतनी भव्य चीज़ जो है वो कैसे बनाई। यानी कि मंदिर, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मंदिर कितने भव्य जो हैं उस समय में बनाए जाते थे, जो आज भी जो है हज़ारों साल के बाद भी इतने भव्यता के साथ दिखाई दे रहे हैं। अब यूरोपीय इतिहासकारों ने जो है, क्योंकि हमारा इतिहास लिखने की शुरुआत जो है वो अब आधुनिक युग में जो है उन्नीसवीं शताब्दी में यूरोपीय विद्वानों ने की थी, तो देवी देवताओं की जो मूर्तियाँ वगैरह हैं इसकी पृष्ठभूमि के महत्व को तो वो जानते नहीं थे, क्योंकि वो ना तो हमारे धर्म से और पुराणों से परिचित थे। तो उन्होंने जो है कई सिर वाली, कई हाथों वाली या मनुष्य और जानवरों के मिलाकर बने हुए जो चित्र वो मूर्तियाँ थी उनको वो देखे तो वो उनकी समझ से परे हो गए और वो उन मूर्तियों को उनमें समझ नहीं पाए कि पशुओं का चित्र जो है साथ में क्यों विकसित किया गया, जैसे हाथी, शेर और बारह आदि के सिर क्यों लगाए जाते हैं, एक से अधिक सिर जैसे ब्रह्मा जी के और रावण वगैरह के वो क्यों लगाए जाते थे, देवी देवताओं की जो है काफ़ी सारी भुजाएँ क्यों दिखाई जाती थी। तो ये चीज़ें उनकी समझ से परे थी और क्योंकि उनका जो माइंडसेट था वो था यूनान की कला के साथ, वो यूनान की कला को श्रेष्ठ समझते थे और उन्हीं के साथ तुलना किया करते थे। तो लेकिन जब उनको जो है बुद्ध और BODHISATV की मूर्तियाँ मिली, ये जो कि उनको देखा तो वो काफ़ी जो है उनको भव्य नज़र आई, तो उनको देख के वो काफ़ी उत्साहित हुए, क्योंकि इनका जो शिल्प था वो उनके यूनानी प्रतिमानों से प्रभावित था, यानी कि उनके स्टैंडर्ड्स के हिसाब से था। तो ये मूर्तियाँ ज़्यादातर तक्षशिला और पेशावर जो है उत्तर पश्चिम के जो नगर हैं वहाँ पर मिली हैं। तो इसीलिए को जो है ईसा से 200 साल पहले इन क्षेत्रों में भारतीय और यूनानी शासक राज्य करते थे, तो यूनानियों के प्रभाव के कारण ये मूर्तियाँ वहाँ पे बनाई जाने लगी। तो ये क्षेत्र जो है ये, ये भारत यूनानी शासकों का प्रभावित क्षेत्र है, तो इधर ही ये मूर्तियाँ अधिक मिली हैं। तो इसका मतलब इनकी प्रेरणा जो है यूनान के शिल्पकारों से लेकर यहाँ पर जो है उन्होंने ये शिल्प कार्य करना आरंभ किया। अब यहाँ पर देखिए, जैसे यूनानी शिल्प में जो है तीखी नाक और सांचे में ढला हुआ बदन बनाया जाता है और वस्त्र आदि दिखाए जाते हैं जिस तरह से, उसी तरह के वस्त्र और तीखी नाक और जो है सही तरीके से अनु सही अनुपात में और सांचे में ढला हुआ शरीर जो बनाया जाने लगा तीखे नाक नक्श के साथ, ये यूनानी कला से प्रेरित होकर उन्होंने कहा कि बनाया जाता है। तो इस शैली को जो है गांधार शैली कहा जाता है। तो ये मूर्तियाँ जो थी यूनानी मूर्तियों से काफ़ी मिलती जुलती थी। तो विद्वान क्योंकि यूनानी परंपरा से परिचित थे तो उन्होंने इनको भारतीय मूर्ति कला का सर्वश्रेष्ठ नमूना बताया, क्योंकि वो समझते थे कि ये जो है यूनानी मूर्तियों के काफ़ी नज़दीक हैं तो उनको जो है उन्होंने बेस्ट माना। तो इस तरह से जो है उनके विद्वानों ने इस कला को समझने का एक तरीका अपनाया था। वो तरीका ये था कि परिचित के आधार पर, यानी कि जैसे यूनानी कला से वो परिचित है तो परिचित के आधार से अपरिचित चीज़ों को समझने का उन्होंने एक पैमाना तैयार किया। तो उस आधार पर उन्होंने इनकी जो है गणना की कि किस तरह के हैं। तो यहाँ जो है मूर्तियों का महत्व और संदर्भ समझने के लिए खाली उस पर शिल्प को नहीं समझना, बल्कि वहाँ के लिखित ग्रंथों से भी जानकारी इकट्ठी करनी पड़ती है। तो जैसे ये चित्र है, इस जो है भित्ति चित्र के अंदर जो है मूर्तियाँ जैसे दीवार के ऊपर जो बनाया गया है, ये महाबली, महाबलीपुरम तमिलनाडु के एक विशाल चट्टान के ऊपर उत्तीर्ण मूर्तियाँ हैं। और इन मूर्तियों के अंदर जो है कहीं तपस्वी और देवदूत दिखाए गए हैं जैसे हाथी वगैरह, सर्प वगैरह भी हैं। और एक जो है योग करते हुए, तपस्या करते हुए जैसे आप देख रहे होंगे कि एक साधु को भी दिखाया गया है। तो इसमें कौन सी कथा ली गई है, इसमें बहुत सारे लोग जैसे आप देख रहे हैं कि ये तपस्वी है और नीचे भी जो है एक मंदिर जैसी आकृति बनाकर वहाँ पर भी एक तपस्वी है और काफ़ी जगह जो है ये लोग जो हैं देवी देवताओं की तरह की शेप में और देवदूतों की शेप में बनाए गए हैं। तो ये सब क्या है? तो ये तपस्वियों को, तो ये बीच में एक दरार है, तो इस दरार को का संदर्भ क्या गंगा, और बीच में इसमें सर्प भी दिखाए गए हैं। तो ये जो है दिखा कहता है कि इससे अंदाज़ा लगाया कि ये किस कथा से हो सकते हैं। तो जैसे गंगा अवतरण से भी इसको कहा जा सकता है कि ये अगर जो है भागीरथ गंगा को धरती पर लेके आए थे, तो ये भागी गंगा नदी के स्वर्ग से अवतरण का चित्र हो सकता है। और क्योंकि नद जो बीच में दरार है, ये जो है गंगा नदी को आता हुआ स्वर्ग से आते हुए आगमन को दिखा रही है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जैसे महाभारत में दिव्य अस्त्रों की प्राप्ति के लिए अर्जुन ने जो तपस्या की थी और स्वर्ग के जो यात्रा की थी, उन दिव्य अस्त्रों के वजह के लिए तलाश में भी ये हो सकता है। तो कुछ लोग इस तपस्वी को भगीरथ कहते हैं जो और जो कि गंगा को पृथ्वी पर लेके आए थे, और कुछ जो है इतिहासकार इसे महाभारत के अर्जुन को दिखाते हैं जिसने दिव्य अस्त्रों की प्राप्ति के लिए तपस्या की और स्वर्ग से जाके दिव्य अस्त्र लेके आए थे। तो ये दिव्य अस्त्रों की प्राप्ति वाली जो है भी हो सकता है। तो दोनों तरह से अपने अपने तरीके से नज़रिया जो है इन चित्रों का जो, लेकिन उनके ऐतिहासिक तथ्य भी हैं, बिना तथ्यों के आधार पर नहीं कहा जा रहा है, ये तथ्यों के आधार पर कहा जा रहा है कि ये जो व्यक्ति है तपस्वी है, ये या तो भगीरथ है या अर्जुन है। तो इस तरह से मूर्तियों में साधु को केंद्र में रखकर ही इसका महत्व जो है वे बनाया जाता है। और मंदिरों में भी और दूसरी जगहों की मूर्तियों की भी इसी प्रकार से तुलना की जाती है और उनके बारे में बताया जाता है, उनका महत्व को समझा जाता है। तो ये जो है आपको इस सारे को देखने के बाद आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारतीय शिल्पकला जो है वो कितनी समृद्ध थी। Thanks for watching. अपना अमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए।